Hello everyone, welcome to the channel of KV Teachers Guild. बच्चों, आज इस वीडियो में हम सिक्स Class-History का chapter number 4 What Books And Burials Tell Us ये स्टार्ट करने वाले हैं। किताबें और बरियल्स, बरियल्स बोलते हैं हम जहाँ पर डेड बॉडीज़ को बरी किया जाता है, मतलब कि दफनाया जाता है, यानी कि हिंदी में कहे तो कब्रें। तो बुक्स, किताबें और कब्रें हमें क्या बताती है? फर्स्ट चैप्टर में हमने देखा कि हिस्टोरियंस जो हिस्ट्री लिखते हैं, जो आपकी हिस्ट्री लिखी गई है, हमने पढ़ा कि किसी सिविलाइजेशन में, हड़प्पन सिविलाइजेशन में क्या हुआ था, इंडस वैली सिविलाइजेशन में क्या-क्या चीज़ें थी, ये हमें कैसे पता लगती है? हिस्टोरियंस को कुछ क्लूज़ मिलते हैं जिनको वो स्टडी करते हैं और फिर गेसेस करते हैं कि लाइफ शायद ऐसी रही होगी। तो ये दो हमारे इंपॉर्टेंट क्लूज़ हैं, बुक्स जो पहले कुछ किताबें लिखी गई है उनसे हमें लोगों की लाइफ के बारे में पता लगता है, एंड बरियल्स। जैसे कि आपने एक I think last to last chapter में देखा था कि इजिप्ट में जो बरियल्स मिले हैं, पिरामिड जिनको कहा जाता है किंग्स के, उनमें कितने अच्छे से बॉडी को प्रिजर्व करके रखा गया और उनके साथ बहुत सारी चीज़ें, बहुत सारे आपके गहने, बहुत सारे इनफैक्ट लोग भी उनके जो काम करने वाले थे किंग्स के, उनको कुछ एलिफेंट्स, कुछ, अ, जानवर और साथ में ही दफनाए जाते थे, बरी कर दिए जाते थे। इससे पता लगता है कि इजिप्ट के पहले लोग आफ्टर लाइफ में बिलीव करते थे। वो सोचते थे कि मरने के बाद भी कोई ज़िंदगी है, तो जो इसके काम की चीज़ें हैं वो इसके साथ ही बरी कर देते हैं। हमने इंडिया में भी ऐसा देखा है कई जगहों पर कि जितने भी यहाँ पर बरियल्स मिले हैं उनमें डेड बॉडी के साथ किसी जानवर की डेड बॉडी मिली है या फिर उनके साथ मटके वगैरह कोई बर्तन, ज़रूरी सामान साथ में दफनाया जाता था। तो लोगों की मेंटालिटी पता लगती है और यही चीज़ें हिस्टोरियंस जो है वो ढूंढते हैं, थोड़े-थोड़े क्लूज़। तो इस चैप्टर में हम पढ़ेंगे कुछ इंपॉर्टेंट बुक्स और बरियल्स के बारे में। तो शुरू करते हैं। उससे पहले अगर कोई भी बच्चा नया हो चैनल पर तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, जिससे कि नेक्स्ट टाइम आने वाली कोई भी वीडियो को आप मिस ना करें। Okay, let's begin now. Chapter 4, What Books And Burials Tell Us. पहले, अ, मैरी इन द लाइब्रेरी, एक छोटी सा, छोटा सा इंस्टेंस यहाँ पे आपको दिया हुआ है। एज द बेल रैंग, जैसे ही घंटी बजती है, the teacher asked the students to follow him. Teacher students को कहता है मेरे पीछे आओ, मुझे फॉलो करो, because they were going to the library for the first time, क्योंकि वो बच्चे पहली बार लाइब्रेरी जा रहे थे। व्हेन मैरी स्टेप्ड इनसाइड, जब मैरी अंदर जाती है, she found that the library was much larger than their classroom. वो देखती है कि लाइब्रेरी उनके क्लासरूम से बहुत बड़ी है। आप भी अपने स्कूल्स में देखेंगे लाइब्रेरी काफ़ी बड़ी होती है, क्योंकि बैठ के आपको पढ़ने के लिए जगह भी चाहिए। वहाँ पर टीचर्स भी बैठते हैं कई बार, कोई फंक्शन अगर होता है कई बार, अ, वो आपको लाइब्रेरी में ही कराया जाता है आपके। And there were so many shelves, बहुत सारे शेल्फ्स थे वहाँ पर, and full of, all full of books, सारे के सारे किताबों से भरे हुए थे। इन वन कॉर्नर, एक कॉर्नर में there was a cupboard filled with large old volumes. एक कबर्ड थी, एक अलमारी थी एक कॉर्नर में जो बड़े-बड़े पुरानी किताबों से भरी हुई थी। Seeing her typing to open the cupboard, sorry seeing her trying, उन्होंने देखा कि मैरी जो है वो कबर्ड को खोलने की कोशिश कर रही है। तो टीचर से टीचर कहती हैं, कहते हैं the cupboard has very special books on different religions. इसमें बहुत स्पेशल किताबें हैं अलग अलग रिलीजन की, अलग अलग धर्मों की। Did you know that we have a set of Vedas? तुम्हें पता है कि इसमें जो है एक वेदों का पूरा सेट है। What are Vedas? वेद क्या है? मैरी वंडर्ड, मैरी सोचने लगती है। Let's find out, चलिए पता करते हैं हम भी कि वेद है क्या। One of the oldest book in the world, दुनिया की कुछ सबसे पुरानी किताबों में से हैं ये। You may have heard about the Vedas, तुम आप सभी ने वेदों के बारे में सुना ज़रूर होगा। There are four of them, चार वेद है, लर्न कर लीजिए, हमेशा क्वेश्चन आता है एग्जाम में। Rigveda, Samaveda, Yajurveda and Atharvaveda. Okay, Rig, Sama, Yajur and Atharva. The oldest Veda is Rigveda. Another important line, सबसे पुराना वेद कौन सा है पूछा जाएगा तो ऋग्वेद सबसे पुराना है। Composed about 3500 years ago, और ये जो है लगभग आज से 3500 साल पहले लिख रचना की गई थी, इसकी कंपोज किया गया था। The Rigveda include more than a thousand hymns, इसमें लगभग सॉरी लगभग एक हज़ार से ज़्यादा हाइम्स हैं, यानी कि एक तरीके से प्रार्थनाएं, प्रेयर्स जिनको आप कहेंगे वो है कॉल्ड सूक्त, जिनको सूक्त या फिर वेल सेड, अच्छी तरह से बोला गया, मतलब जो कांस्टेंट आप रिपीट करते हैं ऐसा कहा गया है। सबसे पुराना वेद है ऋग्वेद, 3500 ईयर्स ओल्ड है और इसमें 1000 से ज़्यादा प्रेयर्स हैं, प्रार्थनाएं हैं, हाइम्स हैं, जो हाइम्स बोलते हैं हम, जिनको सूक्त कहते हैं या फिर वेल सेड भी कहते हैं। These hymns are in praise of various gods and goddesses. ये जो प्रार्थनाएं हैं, प्रेयर्स हैं, ये अलग अलग देवी और देवताओं की स्तुति करने के लिए उनकी प्रेज में है। These gods are specially important. Three gods, तीन जो गॉड्स हैं वो बहुत ज़रूरी है, जो इम्पॉर्टेंट है वेदों में। सबसे पहले है अग्नि, द गॉड ऑफ फायर, आग के जो देवता है अग्नि। इंद्र, अ वॉरियर गॉड, जो कि वॉरियर्स के, अ, हमारे यहाँ पे जो युद्ध के देवता जिनको आप कह सकते हैं, उनके देवता उनको इंद्र कहा जाता है। और तीसरे इंपॉर्टेंट गॉड जो थे वो थे Soma, a plant from which a special drink was prepared. Soma एक स्पेशल प्लांट था जिनसे एक स्पेशल ड्रिंक बनती थी, उसी के नाम पे इन गॉड का नाम रखा गया है। तो तीन भगवान हैं मेनली जिनकी, जिनके बारे में, जिनकी प्रेज में हाइम्स लिखी गई है वेदों में। सबसे पहले हैं Agni, Agnidev, Indradev and Somdev. Okay, next, these hymns were composed by sages, जिनको आप ऋषि कहते हैं। ये हाइम्स उन्होंने कंपोज किया, उन्होंने इनकी रचना की है ऋषियों ने। Priests taught students to recite and memorize each syllable, word and sentence bit by bit with great care. और पहले के टाइम में अगर आप देखें कि पढ़ाई क्या हुआ करती थी, इन्हीं वेदों को ही पढ़ाया जाता था, आज की तरह बुक्स नहीं होती थी। जो प्रीस्ट्स थे, जो कि आचार्य थे तब के, पुजारी जो पढ़ाया करते थे वो बच्चों को सिखाते थे इनको रिसाइट करना, गाना और मेमोराइज करना, बिल्कुल लर्न करना कि आपको कंठस्थ कर लेना है, ये याद कर लेना है, रट लेना है। हर एक सिलेबल, हर एक जो अक्षर है, शब्द है और सेंटेंस है, बिट बाय बिट जैसा लिखा गया है बिल्कुल वैसा ही, विद ग्रेट केयर, बहुत सावधानी से, कुछ गलत नहीं बोलना, जितनी भी हाइम्स है बिल्कुल वैसी ही आपको याद कर लेनी है। पहले के जो प्रीस्ट थे वो यही पढ़ाया करते थे। Most of the hymns were composed, taught and learn by men. बहुत सारे इनमें से जो हाइम्स हैं, प्रेयर्स हैं, वो कंपोज की गई है, तो पढ़ाई गई है और याद की गई है ह्यूमन बींग्स के द्वारा, मेन के द्वारा। A few were composed by women, कुछ एक वुमेन ने, औरतों ने भी कंपोज की है, कुछ एक की जो रचनाएं हैं वो वुमेन ने भी की है। The Rigveda is the old और Vedic Sanskrit which is different from Sanskrit you learn in school these days. ये सारे वेद संस्कृत में लिखे गए हैं। संस्कृत आप स्कूल में भी पढ़ते हैं, लेकिन जो आप पढ़ते हैं और ये वाली संस्कृत में बहुत अंतर है, स्पेशली ऋग्वेद। ऋग्वेद क्योंकि सबसे पुराना है, ये वैदिक संस्कृत में लिखा गया है, जिसे ओल्ड, पुरानी या वैदिक संस्कृत कहते हैं, जो आपकी पढ़ी हुई संस्कृत से बिल्कुल अलग है। अगर आपको संस्कृत आ गई और आप सोचे कि हम ऋग्वेद पढ़ सकते हैं अभी, तो ऐसा नहीं होगा, उसकी संस्कृत काफ़ी डिफरेंट है। ओके, तो ये हमने ऋग्वेद के बारे में पढ़ा। बहुत सारी इसमें हाइम्स हैं, तीन गॉड की मेनली, अ, प्रेज की गई है, अग्नि, सोम एंड इंद्र। बच्चों को ये पहले पढ़ाई जाती थी, प्रीस्ट पढ़ाते थे, कुछ एक जो है मेन, ज़्यादातर मेन ने कंपेयर की, अ, कंपोज की है, रिसाइट की और लिखी है, लेकिन कुछ एक वुमेन ने भी की है। ओके, और इनकी संस्कृत कौन सी है? वैदिक संस्कृत है। संस्कृत एंड अदर लैंग्वेजेस, यहाँ पे आपको संस्कृत और बाकी भाषाओं के बारे में बताया गया है, लेकिन उससे पहले हम ये पढ़ लेते हैं। The books we use are written and printed. आजकल की जो आपकी किताबें हैं, आप पढ़ भी रहे हैं अभी, वो लिखी हुई है और प्रिंटेड है। The Rigveda was recited and heard rather than read. जो ऋग्वेद था उसको लिखा नहीं जाता था, उसको रिसाइट बोला जाता था और सुना जाता था। आपको सिर्फ सुन के ही याद करना है, कहीं पर वो लिखा नहीं होता था, आप खुद नहीं उसको पढ़ सकते थे। It was written down several centuries after it was first composed. पहले जब उसकी रचना की गई उसके कई सौ सालों के बाद ये लिखा गया। मतलब पहले ये लिख, ये आपने सुना, आपने याद कर लिया, फिर आपने किसी और को सुना, ऐसे लोग सुन के ही याद करते थे, लिखा हुआ नहीं था वेद, ऋग्वेद। इसको लगभग, अ, कई सालों के बाद, कई सौ सालों के बाद लिखा गया and printed less than 200 years ago. और बहुत ही ज-, अ, रिसेंट इसको प्रिंट किया गया, आज से लगभग 200 साल पहले। ये लगभग 3500 ईयर्स अगो कंपोज कर दिया गया था, रचा गया था, लेकिन लिखा सिर्फ 200 साल पहले गया। ओके, ये कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं इसके बारे में। अब हम संस्कृत के बारे में पढ़ते हैं। संस्कृत और बाकी languages. Sanskrit is a part of a family known as Indo European. एक लैंग्वेजेस की फैमिली है पूरी जिनको इंडो यूरोपियन कहा जाता है, संस्कृत भी उसी फैमिली का पार्ट है। Some Indian languages such as Assamese, Gujarati, Hindi, Kashmiri and Sindhi, Asian languages such as Persian and many European languages such as English, French, German, Greek, Italian and Spanish belong to this family. They are called a family because they originally had words in common.
ये जो कुछ लैंग्वेजेस के नाम आपको बताए हुए हैं, इन सभी में कुछ वर्ड्स कॉमन हैं। जैसे कि आप जब इंग्लिश पढ़ते हैं स्पेशली आपको कई बार बताया जाता है, हिस्ट्री जोग्राफी में पढ़ेंगे, हिस्ट्री में भी पढ़ेंगे कि ये जो वर्ड है ये ग्रीक के इस भाषा के इस शब्द से लिया गया है। इंग्लिश जो है उसने बहुत सारे वर्ड्स दूसरी लैंग्वेज से कैरी किए हैं और ये सभी लैंग्वेजेस एक तरीके से एक फैमिली मानी जाती है क्योंकि इनके काफ़ी वर्ड्स कॉमन हैं, एक दूसरे में यूज़ होते हैं। ठीक है, तो ये कौन-कौन सी लैंग्वेजेस है? इंडियन लैंग्वेज की अगर हम बात करें तो असमीज़, गुजराती, हिंदी, कश्मीरी और सिंधी, ये उस फैमिली में आती है। फैमिली का नाम क्या है? इंडो यूरोपियन लैंग्वेजेस की फैमिली। अगर हम एशिया के बाकी देशों की बात करें तो पर्शियन, पर्शियन उस, उसमें आती है। यूरोपियन लैंग्वेजेस की बात करें तो English, French, German, Greek, Italian and Spanish, ये सभी उसी फैमिली का हिस्सा है क्योंकि इनमें कुछ वर्ड कॉमन है। जैसे कि टेक द वर्ड मात्र, मात्र जो लिया गया है संस्कृत से लिया गया है। मात्र को माँ को यूज़ करके हिंदी में लिया गया और माँ को ही यूज़ करके मदर इंग्लिश में लिया गया। तो मतलब कि मात्र से ये तीनों ही वर्ड बने हैं। यहाँ पर कुछ आपको सिमिलैरिटीज़ दिखाई दे रही होगी माँ की, तो माँ को ले लिया, मदर बना दिया इंग्लिश में, हिंदी में माँ रख दिया और संस्कृत का वर्ड था मात्र, ओरिजिनली मात्र था, हिंदी और संस्कृत में इसी से ही लिया गया, इसलिए इनको एक फैमिली का हिस्सा माना जाता है। Do you notice any? Okay, other languages used in subcontinent belong to different families. बाकी जो लैंग्वेजेस यूज़ की जाती है वो अलग-अलग फैमिली की है, जैसे कि those used in north east belong to Tibeto Burman, Burman family. कुछ है जैसे कि तमिल, तेलुगु, कन्नड़, मलयालम, इनको कहा जाता है। कुछ ऐसी है जो कि नॉर्थ ईस्ट में जो बोली जाती है, इनको तिबेतो बर्मन फैमिली कहा जाता है। तमिल, तेलुगु, कन्नड़, मलयालम ये द्रविड़न फैमिली को बिलोंग करती है। Languages spoken in Jharkhand and part of central India belong to Austro Asiatic family. Australia और एशियाटिक फैमिली से ये बिलोंग करती है। जितनी भी लैंग्वेजेस है हर किसी की अपनी फैमिली है। तो जो आपकी संस्कृत है उसकी फैमिली कौन सी है? इंडो यूरोपियन, और उसमें कौन कौन सी लैंग्वेज, लैंग्वेजेस आती है ये सारी, इतना आपको याद करने की ज़रूरत नहीं है, तीन चार लैंग्वेजेस भी अगर आप याद कर लेंगे काफ़ी होगा। ओके, आगे how historian study the Rigveda. Historians ने ऋग्वेद को स्टडी कैसे किया, पढ़ा कैसे, क्योंकि हमने देखा लैंग्वेज भी इसकी जो हमारी पुरानी संस्कृत थी, वैदिक संस्कृत जिसको कहा जाता है, उसमें थी। तो कैसे ये मिला, लोगों ने कैसे पढ़ा? हिस्टोरियंस लाइक आर्कियोलॉजिस्ट, जो पुराने उसको स्टडी करते हैं उन्हें हम आर्कियोलॉजिस्ट कहते हैं, ये आप जानते होंगे। तो हिस्टोरियन जो कि आर्कियोलॉजिस्ट जैसे कि find out about the past, उन्होंने पास्ट के पुरानी चीज़ों के बारे में जानकारी इकट्ठी कर रहे थे वो। But in addition to material remains, एक तो वो स्टडी करते हैं जो मटेरियल बचे हुए हैं उनकी। हमने देखा कि आ, कैसी पॉटरी बनती थी, कैसे उस टाइम पे जो है आर्टिकल्स बनते थे, कैसे ज्वेलरीज बनती थी, ये सब वो स्टडी करते हैं आर्कियोलॉजिस्ट। इसके अलावा they examine written sources as well, वो उस टाइम के लिखे हुए सोर्सेज को भी एग्जामिन करते हैं, जो तब के लोगों ने लिखी हुई है चीज़ें, उससे भी बहुत चीज़ें हमें पता लगती है कि लाइफ कैसी थी। Let us see how they study Rigveda. चलिए देखते हैं कि उन्होंने ऋग्वेद को कैसे स्टडी किया, पढ़ा।
Some of the hymns in Rigveda are in the form of dialogues. कुछ जो हाइम्स थी इसमें वो डायलॉग्स की फॉर्म में थी, मतलब बातों की फॉर्म में थी, जो कुछ सूक्तियाँ थी। This is part of one such hymn, a dialogue between a sage named Vishwamitra and two rivers, Beas and Sutlej, that were worshipped as goddesses. अब यहाँ पे आपको एक हाइम दी हुई है ऋग्वेद की, जो ऋग्वेद में लिखी हुई है। ये डायलॉग है ऋषि जिनका नाम है विश्वामित्र और दो नदियों के बीच में। नदियों का नाम है ब्यास एंड सुतलज। ये दोनों ही नदियाँ जो है उस टाइम पे गॉडेस के रूप में, देवियों के रूप में इनकी पूजा की जाती थी। तो चलिए देखते हैं। ये देखिए, ये लिखा हुआ है। अब आप देखिए इसमें आप कितना पढ़ सकते हैं। हमारी तो संस्कृत बिल्कुल हिंदी की तरह लिखी जाती है, लेकिन ये बिल्कुल अलग है क्योंकि ये वैदिक संस्कृत है। खैर हम ये पढ़ लेते हैं एक बार। उससे पहले ये लिखा जो हुआ है, ये एक पेज है from manuscript of the Rigveda, Rigveda की एक मनुस्क्रिप्ट का। The manuscript of the Rigveda on birch, on birch bark was found in Kashmir. एक बर्च ट्री होता था पहले जिसकी छाल के ऊपर लिखी जाती थी, तो ये कश्मीर में मिला है। ये बर्च की ट्री की छाल के ऊपर लिखा हुआ है, बार्क के ऊपर। अबाउट 150 ईयर्स अगो, आज से लगभग डेढ़, डेढ़ सौ साल पहले, it was use to prepare one of the earliest printed text of the Rigveda as well as in English translation. ये जो है, ये जो लिखी हुई चीज़ आपको दिख रही है, ये ऋग्वेद की कुछ पहली जो चीज़ें प्रिंट की गई, लिखी गई, उनमें से एक है और इसको इंग्लिश में भी ट्रांसलेट किया गया था। It is now preserve in library in Pune Maharashtra. Maharashtra के पुणे में ये अभी एक लाइब्रेरी में सुरक्षित रखा गया। आपको यहाँ पे ये इसकी पिक्चर दिखाई गई है। खैर अभी हम ये पढ़ते हैं जो हमें ऋग्वेद का एक वो दिखाया हुआ था कि किस तरीके से उस पर, उसमें हाइम्स लिखी जाती थी डायलॉग्स की फॉर्म में। Vishwamitra and the rivers, Vishwamitra और रिवर के बीच में बातें हो रही है। विश्वामित्र कहते हैं, O rivers come down from the mountain like two swift horses, like two shining cows that lick their calves. हे नदियों, विश्वामित्र कहते हैं, हे नदियों माउंटेन से नीचे आओ जैसे कि दो फुर्तीले घोड़े आते हैं चाल से, जैसे कि दो चमकती हुई गायें आएंगी उनके काफ्स को लिक करने के लिए, उनके बछड़ों को लिक करने के लिए, ऐसे तुम माउंटेन से उतर के नीचे आओ। You have like, you move like chariots to the sea through the power of Indra. Indra जैसे हमने कहा है गॉड थे, वॉर के, जो युद्ध के राजा थे, तो उनकी पावर है तुम्हारे पास और तुम रथ की तरह सागर की तरफ जा रही हो। You are full of water and wish to unite with each other. तुम दोनों ही पानी से भरी हुई और एक दूसरे से मिलना चाहती हो। ओके, अब रिवर्स कहती हैं, we who are full of water move along the path to God have made for us. हम दोनों जो कि पानी से भरी हुई है और जो भगवान ने हमारे लिए रास्ता बनाया है उस पे जा रही है। Once we start flowing we can not be stopped. एक बार हमने अगर बहना शुरू किया तो फिर हम रुकेंगी नहीं। Why do you pray to us O sage, तुम हमसे ये प्रार्थना क्यों कर रहे हो?
ऋषि, बहने की प्रार्थना क्यों कर रहे हो? तो विश्वामित्र कहते हैं, O sisters please listen to me, the singer who has come from a distance with his chariot and carts. Vishwamitra कहते हैं कि बहनों मेरी बात सुनो, मैं एक सिंगर हूँ, मुझ गायक की प्रार्थना सुनो जो कि बहुत दूर से आया है अपने रथों और अपने कार्ट्स के साथ, अपनी गाड़ियों के साथ, अपने रथ के साथ। Let your water not rise above our axles so that we can cross safely. अपने पानी को मेरे जो रथ है, हमारे जो उसके पहिया है, एक्सल बोलते हैं पहिया के बीच में जो ये होता है इसको, तो इससे ऊपर मत उठाओ अपने पानी को, इससे ऊपर मत जाने दो, so that we can cross safely, जिससे कि हम सेफली आराम से क्रॉस कर सकें। तो रिवर्स कहती है we will listen to your prayer so that you can cross safely, हम तुम्हारी प्रेयर सुनेंगे जिससे कि तुम सेफली क्रॉस कर सको। आगे बहते जाएंगे, बहुत ज़्यादा पानी यहाँ पर इकट्ठा नहीं होने देंगे ताकि पानी बहुत भरे ना और तुम सेफली क्रॉस कर सको। तो ये एक उसका पार्ट है आपका जो आज से लगभग 3500 साल पहले, 3500 इयर्स अगो लिखा गया था ऋग्वेद में। Historian points out that this hymn was composed in the area where the river flows. Historians कहते हैं कि ये वहाँ पे लिखी गई थी प्रेयर जहाँ पर कि ये दोनों रिवर्स बहती है। They also suggest that the sage live in a society where horses and cow were valued animal. और ये जो ऋषि थे ये वहाँ पर रहते थे जहाँ पर कि गायों को और घोड़ों को एज वैल्यूड एनिमल्स बहुत ही मतलब इनकी वो की जाती थी, इन दोनों जानवरों को बहुत महत्व दिया जाता था। That is why the rivers are compare to horses and cows. इसीलिए शायद इन रिवर्स को जिनको देवी माना जाता है इनको वहाँ पे कंपेयर किया है शुरू में कि तुम दो स्विफ्ट हॉर्सेस के जैसी हो, गायों के जैसी हो, क्योंकि शायद उन्हें बहुत इंपॉर्टेंट समझा जाता होगा। ओके, तो ये आपको एक वो दिखा दिया कि ऋग्वेद में कैसे लिखा गया है। Next, do you think chariot were also important? रथ भी क्या ज़रूरी थे? बिल्कुल ज़रूरी थे, एक से दूसरी जगह जाने के लिए, मोड ऑफ ट्रांसपोर्ट के लिए यूज़ किए जाते थे पहले। Other rivers, specially the Indus and other tributaries and the Saraswati, are also named in the hymns. The Ganga and Yamuna are named only once. In hymns में, ऋग्वेद में बाकी जो नदियां हैं, इंडस रिवर है, उसकी जो ट्रिब्यूटरीज हैं, उन सभी का भी जिक्र किया गया है, सरस्वती का भी जिक्र किया गया है, गंगा और यमुना का जिक्र सिर्फ एक बार हुआ है। ओके, ऋग्वेद की अगर हम बात करें, चलिए look at map one and list five rivers that are mention in the Rigveda. Okay, where is map one? अच्छा, ये फर्स्ट चैप्टर का है, पेज टू, ठीक है, ये रिवर्स मैं आपको करा दूंगी बाद में इंडियन उसमें। आगे आते हैं कैटल, हॉर्सेस एंड चैरियट। कुछ कैटल जो पालते थे लोग, हॉर्सेस, घोड़ों और चैरियट्स, जानवर, जानवरों की, घोड़ों की और रथों की अब हम बात करेंगे। There are many prayers in the Rigveda for cattle, children, specially sons and horses. बहुत सारी ऐसी हाइम्स हैं, प्रेयर्स हैं, प्रार्थनाएं हैं ऋग्वेद में कैटल के लिए, जो लोग जानवर पालते थे उनके लिए बहुत सारी प्रार्थनाएं हैं, बच्चों के लिए, स्पेशली लड़कों के लिए हैं, खासकर जो हाँ बॉयज़ जो होते हैं उनके लिए, एंड हॉर्सेस, घोड़ों के लिए। Horses were yoked to chariot that were used in battles. Horses को जो है चैरियट खींचने के लिए यूज़ किया जाता था, जो कि बैटल्स में यूज़ होते थे, उस टाइम युद्ध में, लड़ाइयों में यूज़ हुआ करते थे which were fought to capture cattle. और पहले लड़ाइयाँ ऐसे नहीं होती थी, ज़मीन के लिए नहीं होती थी कि इस पर हमारा हक है, इस पर ये वो दूसरों के कैटल को जीतने के लिए होती थी। अगर आप लड़ाई में जीत गए तो आपको कैटल मिलेंगे, मतलब एक तरीके से वही आपकी जमा पूंजी थी कैटल जो थे। Battles were also fought for land, ज़मीन के लिए भी लड़ाइयाँ हुआ करती थी, which was important for pasture and for growing hardy crops that ripen quickly such as barley. जो जिसपे कि पैस्चर्स थे, अब अगर आपने कैटल जीत लिए तो चराने के लिए जगह भी चाहिए होगी, तो उसके लिए भी कई बार लड़ाई होती थी, जिसमें कि ये रथ यूज़ किए जाते थे, जिस और ताकि आप कुछ उसमें क्रॉप्स भी उगा सके जो कि जल्दी से पक जाए, जैसे कि जौ, barley. Some battles were fought for water and to capture people. कुछ लड़ाइयाँ पानी के लिए भी हुआ करती थी और लोगों को कैप्चर करने के लिए कि लड़ाई में अगर हम जीत गए तो ये लोग फिर हमारे हुए। Okay, some of the wealth that were obtained was kept by the leaders and some were was given to the priest and the rest were distributed among people. जो भी आप लड़ाई में जीते हैं उनमें से वेल्थ जो भी खजाना आपको मिला है युद्ध में, उनमें से कुछ जो है वो लीडर्स रख लेते थे अपने पास, जो वहाँ के सरदार थे वो, कुछ प्रीस्ट पुजारियों को दे दी जाती थी और बाकी जो आम जनता है उसमें डिस्ट्रीब्यूट कर दी जाती थी। Some wealth were was used for the performance of yagya और sacrifices in which offerings were made into the fire. कुछ धन जो जीता जाता था उसके बाद यज्ञ किया जाता था, यज्ञ परफॉर्म या फिर जिसको हम सैक्रिफाइस कहते हैं वो परफॉर्म किया जाता था, जिसमें कि आग में आहुति दी जाती थी। These were meant for god and goddesses. ये देवी देवताओं के लिए यज्ञ किए जाते थे। Offerings could be include ghee, grain and in some cases animals. कई बार जो अग्नि को आहुति दी जाती थी उसमें घी होता था, अनाज होते थे और कई बार जानवरों की भी आहुति दे दी जाती थी। Most men took parts in the wars. ज़्यादातर लोग जो है वो अगर वॉर हुआ, लड़ाई हुई, ज़्यादातर लोग उसमें पुरुष मेन भाग लेते थे। There was no regular army, कोई ऐसे आर्मी नहीं थी, but there were assemblies where people met and discuss matters of war and peace. लेकिन एक असेंबली ज़रूर होती थी जहाँ पे लोग सभी मिलते थे और डिस्कस करते थे कि अभी कब लड़ाई करनी है और कब शांति रखनी है। They also chose leaders, वो अपने लीडर भी चूज़ करते थे, अपना सरदार, who were often brave and skillful warrior. जो भी उनमें से बहुत बहादुर और बहुत स्किल्ड, बहुत ही कुशल वॉरियर होता था, योद्धा होता था, उसको उनका सरदार बना दिया जाता था। ओके, और ये सभी चीज़ें हमें कैसे पता लगती है? ये हमें वेद पढ़ के पता लगती है। वर्ड्स टू डिस्क्राइब पीपल, लोगों को डिस्क्राइब करने के लिए क्या शब्द इस्तेमाल किए जाते थे? There are several ways of describing people. कुछ तरीके थे जिनसे हम लोगों को डिस्क्राइब करते थे। In terms of the work they do, जो वो काम करते हैं उनके अकॉर्डिंग उनको नाम दिए जाते थे। The language they speak, जो वो भाषा बोलते हैं उनके अकॉर्डिंग उनको नाम दिए जाते थे, जहाँ पर वो रहते हैं उनसे, उनकी फैमिली के अकॉर्डिंग, उनकी कम्युनिटी और कल्चरल प्रैक्टिस के according. Let us see some of the words used to describe people found in Rigveda. Rigveda में कौन कौन से नाम हमें देखने को मिले जो लोगों को डिस्क्राइब करने के लिए यूज़ किए गए हैं। There are two group who are describe in terms of their work. दो ग्रुप थे जिनको कि डिस्क्राइब किया गया उनके काम के आधार पे। सबसे पहले थे the priests, पुजारी पुरोहित जो हुआ करते थे पहले वो थे। समटाइम्स कॉल्ड ब्राह्मण्स, उनको ब्राह्मण्स भी कहा, पुजारी या ब्राह्मण, who perform various rituals and the rajas, जो कि बहुत सारे रिचुअल्स परफॉर्म किया करते थे, यज्ञ वगैरह कराते थे, उनको कहा जाता था ब्राह्मण या फिर पुजारी। और दूसरे थे राजा। These raja were not like the ones you will be learning about the later. बाद में तुम जिन राजा के बारे में पढ़ोगे पढ़ोगी, ये वैसे राजा नहीं थे। They did not have capital cities, ऐसा नहीं था कि इनके पास महल हुआ करते थे, राजधानियाँ होती थी, पैलेसेस थे, आर्मी थी। Not did they collect taxes, ना ही ये लोगों से टैक्स लेते थे, मतलब वैसे राजा नहीं थे। फिर किन लोगों को राजा कहा जाता था? Generally son did not automatically succeed father as raja. और होता जैसे कि बाद में हम देखेंगे कि कोई राजा है तो उसका बेटा ही राजा बनेगा, पहले ऐसा नहीं था। तो ऋग्वेद में दो ही लोगों का जिक्र हुआ है, पुजारी और राजा। पुजारी जो पूजा करते थे और राजा, I think जो अभी पढ़ेंगे हम कि राजा किनको कहा जाता है, जो शायद बहुत ब्रेव हो और जिसको सरदार बनाया जाता था, उसी को ही जो लीडर हो आपके उसका, उसको राजा कहा जाता था। Read the previous section once more and see whether you can find out what the rajas did. Okay, two words were used to describe the people और the community as a whole. और दो वर्ड ऐसे डिस्क्राइब किए जाते थे जिनसे बाकी कम्युनिटी के लोगों को संबोधित किया गया है। One was the word जन, एक था जन, which we still use in Hindi, आज भी हिंदी में हम जन, जन मतलब लोग, नॉर जनरल लोग उनके लिए यूज़ करते हैं, and other languages. Okay, the other word vish, दूसरा वर्ड था, दूसरा वर्ड था wish. The word Vaishya come from vish, Vaishya जो वर्ड था वो विश से ही आया बाद में, लेकिन ऋग्वेद में विश यूज़ किया गया। You will learn more about this in chapter five. Vaishya कौन थे इनके बारे में हम चैप्टर फाइव में बाद में पढ़ेंगे। ये कुछ वर्ड्स हैं जो कि लोगों को डिस्क्राइब करते हैं। ऋग वेद की अगर हम बात करें, जो यज्ञ कराते थे वो पुजारी, प्रीस्ट्स, और बाकी राजा जो इम्पोर्टेंट लोग होते थे। उसके बाद जो नॉर्मल लोग थे उनको जन या फिर वैश्य कहा जाता था, विश कहा जाता था। <clears throat> सेवरल विश और जन आर मेंशन बाय नेम. कुछ विश इंपॉर्टेंट भी थे जिनको नाम से बताया गया है। So we find references to पुरुजन या फिर विश। पुरुजन भी कहा जाता था उनको। विश तो सबके लिए कॉमन था ही, लेकिन कुछ स्पेशल भी थे। कुछ को पुरुजन कहा जाता था, कुछ को भारत जन कहा जाता था, कुछ को यदुजन कहा जाता था, एंड सो ऑन। ऐसे उनके अलग अलग नाम भी थे। Sometimes the people who compose the hymns describe themselves as Arya and called the opponents Das और दास्यूस। होता क्या था, जिन लोगों ने ये हाइम्स लिखी है वो खुद को आर्य बोलते थे, और जो उनके ऑपोजिट थे दूसरे जो इनको नहीं मानते होंगे हाइम्स को, उनको दास या दास्यु कहा जाता था।
These were people who did not perform sacrifices. दास या दास्यूज वो लोग थे जो कि यज्ञ नहीं करते थे and probably spoke different languages. हो सकता है ये संस्कृत ना बोलते हो, दूसरी भाषा बोलते हो। तो जिन्होंने ये ऋग्वेद लिखा उन्होंने खुद को कहा आर्य और इनको कहा दास या दास्यूज, जो दूसरे लोग थे। लेटर बाद में the term Das and the feminine dasi, दास और दासी यूज़ किया जाने लगा स्लेव्स के लिए। ये वर्ड उन्होंने गुलाम के लिए यूज़ करना शुरू कर दिया, लेकिन पहले ऐसा नहीं था। दास या दासी जो शब्द है ऋग्वेद में वो उनके लिए इस्तेमाल किया जाता था जो कि संस्कृत नहीं बोलते थे या फिर यज्ञ नहीं करते थे। ठीक, slaves were women and men who were often captured in war. और दास होते कौन थे, गुलाम होते कौन थे? अगर आपने किसी के साथ लड़ाई की और वहाँ के कुछ आप जीत गए, वहाँ के कुछ लोगों को आपने कैप्चर कर लिया, अब वो आपके हुए तो वो आपके दास हो गए, अब काम करेंगे आपके लिए। They were treated as the property of the owners. जिन्होंने जीता है उनकी प्रॉपर्टी की तरह वो इस्तेमाल करते थे उनको। Who could make them do whatever work they wanted. जो भी काम उनसे कराना चाहे वो करा सकते थे। While the Rigveda was being composed in the north west of the subcontinent, there were other developments elsewhere. Let us look at some of these. अच्छा, ये हम पढ़ेंगे बाद में क्योंकि ये बरियल्स के बारे में है। अभी सिर्फ हमने ऋग्वेद के बारे में पढ़ा। ऋग्वेद जो है वो नॉर्थ वेस्ट, यानी कि आजकल हम बात करें इंडियन सब कॉन्टिनेंट की, नॉर्थ वेस्ट में आपका कश्मीर, पंजाब, इस एरिया में मतलब ये कंपोज हुआ था ऋग्वेद, इस एरिया में लिखा गया था। पता कैसे लगता है? क्योंकि इसमें उन्हीं नदियों के नाम लिखे गए हैं जो वहाँ पर बहती बहती है, तो ऐसा लगता है कि शायद वहाँ पे किसने लिखा था ये। आ, तो लेकिन बाकी जगह भी और भी चीज़ें हो रही थी, उनके बारे में हम आगे पढ़ेंगे। सो दैट्स ऑल स्टूडेंट्स. ये आज हमने ऋग्वेद में क्या क्या चीज़ें थी, आज से 3500 साल पहले क्या हुआ वो पढ़ा। Rest of the topic we will do in part two. So thank you so much for watching.